नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे आपका मोटर जो है कि मोटर गर्म हो जाता है, स्पीड कम हो जाती है और वो बदबू मारने लगता है और आग फेंकने लगता है। तो आग कहाँ से फेंकता है तो आपको तो मालूम होगा, आग जो है इसके अंदर से यहाँ से निकलती है। तो ये क्यों निकलती है तो ये सब मैं इस वीडियो में आप बताऊंगा और जो है इसको कैसे सही करा जाए तो ये भी मैं आपको बताऊंगा और आपसे सही होगा या नहीं होगा तो ये भी मैं आपको बता दूंगा और इसमें कितना खर्चा आता है तो ये सब इसमें वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा। दोस्तों एक चीज़ और भी है, सिर्फ अगर आपकी स्पीड कम हो रही है, मतलब और कुछ भी नहीं है, मान लीजिए चलाते चलाते झटका लेने लगा मोटर और स्पीड सिर्फ कम हो गई है तो उसके ऊपर भी बात करूंगा, आखिर में वो भी बताऊंगा कि उसमें आपको क्या करना है। तो वो तो अपने आप ही तुरंत ही कुछ कमी के कारण जो है हो जाता है, वो कमी दूर करेंगे तो तुरंत ही सही हो जाएगा, तो वो मैं आखिर में बताऊँगा। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा नए हैं तो। फिर चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर खोल देता हूँ ये चीज़। तो यहाँ पर इसका पेंच हम खोल लेते हैं। तो देखिए ये इसके अंदर होता है, ये ऊपर फील्डें होती हैं तो इनसे तो ज़्यादातर कोई मतलब नहीं होता है, ये ख़राब भी नहीं होती हैं जल्दी। लेकिन ये जो होता है ये इसको बोलते हैं आर्मेचर, ये होता है मैन। इसमें देखिए काफ़ी बड़ा पड़ा है आर्मेचर, क्योंकि ये जो मोटर है ये बड़ा है साइज़ में और इसकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा है। तो जो है ये आता है तो इससे थोड़ा सा वो कम होता है, मतलब आर्मेचर छोटा होता है, पतला होता है, तो वो कम रुपए का मिलता है। तो उसमें क्या है, वो अगर डालोगे तो उससे स्पीड आपकी नहीं ज़्यादा देगा मोटर। जब भी लें तो इस टाइप का मोटर लें, बड़ा लें मोटर। तो इसके ऊपर मैं बाद में बात करूँगा, पहले आपको ये बता देता हूँ कि आपकी स्पीड कम होती है और जो है देखिए अगर आपकी एकदम स्पीड कम होगा धीरे धीरे तो आपको क्या करना है, सिर्फ जो है ये कार्बन जो है आपको चेक करना है। ये कार्बन घिस जाते हैं, चलाते चलाते घिस जाते हैं, तो इस वजह से जो है स्पीड कम हो जाती है। गर्म हो नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा, सिर्फ स्पीड कम हुई है, तो इसके कार्बन आपको चेक करना होंगे दोनों, इधर भी पड़ा होता है इधर भी, दोनों कार्बन चेक करेंगे। उसके बाद जो है देखेंगे कार्बन घिसे होंगे तो आपको तुरंत ही कार्बन चेंज कर देना है। पाँच रुपये के दो मिलते हैं शायद, या इससे भी सस्ते होते हैं, तो वो आपको जो है दुकान से लेकर डाल देना है। अच्छा ये चीज़ हो गई। अब ये भी मैं बता देता हूँ कि ये देखिए अगर ये मोटर आपका आग फेंक रहा है और बहुत ज़्यादा गर्म है तो कार्बन एक दिन में ही ख़त्म हो जाएंगे और कुछ चिंगारी भी नहीं निकल रही, मतलब हल्की हल्की चिंगारी निकल रही है, बिल्कुल सही चल रहा है, तो आपको छः महीने भी हो जाएंगे, साल भर भी हो जाएगी, ये कार्बन नहीं घिसेंगे इतनी जल्दी, क्योंकि आग फेंकेगा ना तो बहुत जल्दी घिस जाते हैं। अच्छा ये फिर ये तो हो गई सिर्फ आपकी स्पीड कम हो तो उसके ऊपर।
अब बात करते हैं आपकी आग निकल रही है और जो है स्पीड कम हो रही है, मतलब हल्की हो गई है बिल्कुल भी, और जो है मोटर बदबू मार रहा है और बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है मोटर। तो ये इतनी परेशानी अगर है एक संग आ गई है मोटर में तो समझ लीजिए आपका आर्मेचर जो है, ये देखिए ये घूमता हुआ जो होता है, ये पूरा ये आर्मेचर होता है, ये पूरा बदला जाता है। ये पूरा आता है यहाँ से लेके यहाँ तक पुली तक अटैच होता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये पूरा होता है गोल में, ये घूमता है। तो ये यहाँ से आर्मेचर जो है ये टूटने लगता है और बिल्कुल काला पड़ जाएगा। जब ये चीज़ होगी तो बिल्कुल काला पड़ जाता है। तो ये कि एक तरीके से एक आर्मेचर ख़राब हो जाता है, तो इसे आप कह लेंगे मोटर फूक भी गया है या आर्मेचर, फिर सीधे इसका आर्मेचर बदला जाता है। तो आर्मेचर जो है वो दो सौ रुपये से अगर बढ़िया लेंगे तो वो दो सौ रुपये का आर्मेचर मिलेगा और डलवाई अलग से लेता है वो पचास रुपये। तो आपको ये झंझट तो करना नहीं है कि अपने आप ही डालेंगे, अपने आप डालेंगे तो उसमें आपको टूल वगैरह लाना पड़ेंगे, तो आपको सीधा दुकान पे चले जाना है और उससे आर्मेचर चेंज करवा लेना है, क्योंकि ये फूक जाता है ना और ये बेकार हो जाता है, फिर इस ये नया ही पड़ता है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं होता, ये रिपेयर नहीं करा जाता है, क्योंकि ये रिपेयर होता ही नहीं है। इस चीज़ का ध्यान रखें। अब ये मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है आग फेंकने क्यों लगता है और मोटर जल्दी गर्म क्यों हो जाता है। बहुत दिन बाद अगर आपको ये चीज़ हो रही है तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका जो है जल्दी गर्म हो रहा है तो उसका क्या सोल्यूशन है, मैं आपको बताता हूँ कि इससे आपको बचा कैसे जाए। तो चलिए इसको मैं बांध देता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। और साथ ही साथ दोस्तों ये भी बता देता हूँ, आप मोटर जो है अगर छोटा ले रहे हैं, छोटा भी ले रहे हैं, वैसे आप बड़ा लें तो बेहतर रहता है ज़्यादा। अगर आप छोटा ले रहे हैं तो जो है उसमें ये वाली पत्ती लगी होना चाहिए। ये वाली पत्ती आप लगवाना मतलब लग, अलग से भी आती है ना, ये अलग से आती हैं, अलग से आप लगा सकते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा, ये पेंच खोलेंगे ये बिल्कुल अलग हो जाएगी। वैसे यहाँ पर लगी होती है वो छोटी वाली पत्ती होती है, वो आपको नहीं लगाना है, उससे बहुत ज़्यादा मोटर हिलता रहता है और बहुत ज़्यादा फिर जो है आवाज़ भी करने लगता है और उससे बैरिंग भी जल्दी ख़राब हो जाता है, जिससे कि मोटर आवाज़ करने लगता है ना, आवाज़ करता है तो बैरिंग जल्दी ख़राब हो जाता है। और ये वाली जो पत्ती है ये बहुत ही बढ़िया होती है, ये ये इस तरीके से बिल्कुल पकड़ के रखती है मोटर को, हिलने नहीं देती है। तो ये वाली पत्ती आप इस्तेमाल करा करें। तो ये देखिए ये मोटी भी काफ़ी है और बिल्कुल पूरी होती है। तो इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो है मोटर हिलेगा नहीं और जो है बेल्ट आपकी ढीली नहीं होगी, मतलब जहाँ पर आप बांध देंगे ना तो वहीं पर ये चलती रहेगी। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये गर्म क्यों होता है, तो चलिए वो भी बता देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हमारा ये मोटर लगा हुआ है, एक देखिए ये है, तो इसको हटा देते हैं और इसको जो है यहाँ पर बेल्ट चढ़ाते हैं। तो इसकी बेल्ट हमने चढ़ाई और पुली अगर आपको सेट नहीं करना आती है, बार बार बेल्ट उतर रही है, तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब देखिए ये जो है, ये देखिए इतना लूज है ना, इतनी लूज होना चाहिए आपकी बेल्ट। तो मोटर गर्म हो रहा है ना, बार बार गर्म हो रहा है, लेकिन जो है बदबू नहीं मार रहा अभी कुछ भी नहीं, यानी कि अभी मोटर आपका सही है, फूकने की कगार पे नहीं है, मतलब सही है, सिर्फ गर्म हो रहा है, स्पीड भी सही है लेकिन गर्म हो रहा है। तो उसमें आपको क्या करना है, जब आप मोटर बांधें तो है बेल्ट आपकी टाइट नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा। जब आपकी बहुत ज़्यादा टाइट होगी तो इस पर मोटर पे लोड पड़ेगा, तो लोड जब पड़ता है इस पे मोटर पे तो ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो आपको क्या करना है, इस पे जो है ये आपको थोड़ा सा लूज रखनी है बेल्ट। अब बोलेगा कि अगर लूज है तो ये मतलब देर में घूमती है या पिकअप नहीं बनता है इसका, तो उसके लिए देखिए आपको जो है इतनी ज़्यादा मतलब लूज भी नहीं करना है, नॉर्मल रखें जैसा कि ये यहाँ पर है। और बाकी जो है इसकी एक दूसरे तरीके की बेल्ट आती है, वो नहीं लगाना, इसमें कि रबड़ वाली ये ये नीचे रबड़ लगी होती है, इस तरीके की बेल्ट चलाएंगे बिल्कुल ही सही चलेगी। इसमें जो है आप नरम रखेंगे बहुत ही बढ़िया रहेगा, बिल्कुल ढीली भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है, नॉर्मल रखना है बस। इस तरीके से दबा के देख लें, सही चलना चाहिए बस, और कुछ नहीं आपको करना है। बेल्ट ढीली चलाएंगे मोटर आपका फर्स्ट क्लास चलता रहेगा हमेशा के लिए। और लेकिन अगर हम टाइट कर देंगे बहुत ज़्यादा तो इस पर लोड पड़ेगा मोटर पे, तो ये जब बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया हो किस तरीके से जो है बेल्ट को नॉर्मल मतलब रखना है और उसके बाद मोटर गर्म नहीं होगा। अब बेल्ट नॉर्मल कैसे रखते हैं, बांधते कैसे हैं, तो इसके ऊपर मैंने जो है ऊपर एक वीडियो बना रखा है, तो आई बटन में जाके देख लीजिएगा, ऊपर वीडियो आपको मिल जाएगा। और जो है इसकी पुली कैसे सेट करते हैं तो इसके ऊपर मैं वीडियो लाऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, और अगर हमसे कुछ पूछना हो तो कमेंट में हमको कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।